हालो दीहर स्टूडेंट्स मैं आपकी टीचर कुलवीर कौर आज हम डिसकस करने वाले हैं चाप्टर रीजनिंग का चाप्टर इंसर्टिंग दा मिसिंग नंबर बच्का जो यह चाप्टर है यह किस trade लेवल के जो एक्जाम रहते है जो एक्झाम रहते हैं यह सथेट लैवल के जो एक्जाम के अंडर राते हैं एक्जाम में इस वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है और यह आता ही आता है इस चाप्टर में क्या है डिसकस करते हैं तो इस यह कुछ ऐसा रहेगा जैसे दिया हुआ है उन्होंने कोई पिक्चर दी है उसमें कुछ नंबर होंगे ज़़ा अलफाबैर्स भी हो सकते हैं एक नंबर मिस होगा तो इसका उस नंबर को हमने फाइंड आउट करना है अब फा सारे रूल इस पर अप्लाई होंगे जो बच्चे मेरे चैनल पर नए है एक बार इस वीडियो को भी देखे और जूर समझने की कोशिंग करें अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप वह वह सारे चैप्टर से एक बार रीडाउट कर सकते हैं उसका लिंक में डिस्क्र से स्टार्ट करते हैं कि फाइंड नमबर हमें ऑप्शन गीवन है यह आपको फोर सिक्स्टीन शिस्टीफोर मैं आपको बिसिकली थोड़ा बदा देती हूं चैप्टर शुरू करने से ब्याले हमें स्क्वाइर जाने चाहिए क्यूब जाने चाहिए और टेबल आने फोर को फोर से मल्टिप्ला क्या में जाने के लिए विए भी हमें से मल्टिप्लाई करना होगा तो को नुटिफीप्लाई किया तो मेरा अंसर आया है 256 clear बच्चा तो जो number series में था वो भी यह pattern रहता था उसमें बस सिर्फ ऐसे दिया हो था 4, 16, 64 और fill up clear तो उसमें भी हम ऐसी करते थे इनका pattern इनके साथ और next हम इसका next answer जानते थे clear बच्चा इसलिए आपको number series जिन दच्चो ने किया है उनको बहुत easy हो जाएगा clear next question पर आते हैं next question पर दिया हुआ है 34, 46, 58 बच्चे मैं आपको पहले भी इस चीज को काफी बाहर बताया है आप basically अब पीछे ता 4, 16, 64 आपको लग रहा है यह किसी ने किसी table पर आ रहे हैं अब इनका gap देखो कितना कम है 34, 46 और 58 इनका gap कितना कम है तो obvious यह multiply तो नहीं हो सकते तो हम इसका क्या देखेंगे difference देखेंगे clear तो अगर difference देखते हैं 34 से अगर 34 से 46 तक जाते हैं 12 प्लस हो रहे हैं 46 से हम 58 तक जाते हैं तो हम 12 प्लस हो रहे हैं clear अब इसमें 2 options बन सकती हैं जातो हम 58 में 12 प्लस करके देखें 58 में 12 प्लस किया 8, 2, 10, 5, 6, 7 70 अंसर आ रहा है clear तो 70 मेरा option में नहीं है 70 मेरा option में नहीं है तो मैं यह सोच सकती हूँ तो यह हमारा bag चल रहा है कि यहां पे कोई number होगा उसमें 12 प्लस किये फिर इसमें 12 प्लस किये फिर इसमें 12 प्लस किये अब यह circle में है तो मेरे को यह नहीं बता है इसका starting point क्या होगा clear तो दोनो method हमारे mind में होने चाहिए अब क्या करेंगे हम 58 में से 46 minus किये 12 आ गया बचा दोनों को दिहान से देखना है और answer लगाना है clear तो next question की तरफ चलते हैं अब आगया 9, 17 और 33 फिर next मेरे पास question mark है अब देखो 9 के table पर 17 नहीं आता 33 नहीं आता एक बार आपने वीडियो को pose लेना है और अच्छे से सोचना है फिर आपने answer की तरफ जाना है तो discuss करते हैं अब मैंने बोला आपको ये table में तो नहीं आते हैं तो table में नहीं आते हैं तो सबसे पहले हम difference चेक करते हैं clear तो 9 और 7 9 और 17 में क्या difference है 9 में 8 प्लस किये 17 आगे अब next क्या है 17 और 33 तो इसमें 16 प्लस की है अब इसमें 8 प्लस की है अब 16 प्लस की है तो ये देखो double हो रहा है 8 16 तो इसमें क्या होगा 32 एड होंगे 33 में अगर मैं 32 एड करते हूं तो क्या answer आजाता है मेरा 65 बच्छा एक question हो रहा सकता है जैसे हो सकता है सब में 8 8 प्लस हो रहे हों पर इसमें क्या है double double प्लस हो रहा है 8 का 16 प्लस हो रहा है तो next हम 16 का क्या प्लस करेंगे 32 प्लस करेंगे तो next question की तरफ चलते है next question क्या कह रहा है 8 64 216 मैंने सबसे पहले बोला था आपको square और cubes थोड़े आने चाहिए जिन बच्चों को square cubes आते है उनको ये question का pattern कुछ idea हो रहा होगा कि हमने ये question कैसे करना है चलो discuss करते है इसका अंसर अब 8 क्या है मेरे पास 2 का cube है cube मतलब समझे 2 को अगर मैं 3 times multiply करूं तो 8 आता है 64 क्या है 4 का cube है और अब ये 2 का ये 4 का 2 1 6 6 का है अब देखो इनका 2 2 का difference आ रहा है 2 4 6 continuous here is नहीं है 2 4 6 तो क्या आएगा 8 तो 8 का cube क्या रहेगा मेरे पास 5 1 2 5 1 2 तो ये answer क्या आ जाएगा 5 1 2 clear अब देखो पहले circle में चल रहे थे अब square में आगे बचाब किसे भी shape में question आ सकता है clear हम maximum में कोशिश करूँगी आपको सारे rules यहां discuss करवाने के लिए आप पूरी video देखे और ध्यान से देखिए clear तो अब इसमें अगर square वाले question आ जाएं तो इसे कैसे करना है अब square में कहीं भी question mark आ सकता है दो डिजिट छोटे हैं यह बड़ा दो छोटे यह बड़ा clear तो अब अब असका answer हम डिसकस करते है तो answer में क्या रहेगा अब देखिए मैं अगर 8 और 3 को simply plus करती हूँ 9, 10, 11 11 तो यह नहीं बन रहा clear तो इसमें क्या होता है जो दो डिजिट है इनको plus करके भी कुछ आ सकता है इनको minus करके इनको multiply करके clear इनकी square जा cube करके कई बार question में क्या रहता है जैसे 8 और 3 की cube जितना जितना है उसको add करके answer दिया होता है कई बार क्या दोनों की square जा cube को add minus करके subtract करके दिया होता है इनको आप लिख लीजिए दो डिजट को multiply करके भी दिया हो सकता है plus करके भी दिया हो सकता है multiply plus करके भी दिया हो सकता है minus करके भी दिया हो सकता है दोनों की square करके भी minus किया हो सकता है दोनों की cube करके minus plus कुछ भी किया हो सकता है यह इस ऐसे भी हो सकते है और यह इस root में row और column किसी में भी हो सकते है clear तो अब यह question देखते हैं तो इसमें क्या है अब 8 threes are 24 अब यह तो 21 है पर मैं सो सकती हूँ चलो 24 के नसदीग अगर मैं 3 minus करो तो 21 आ सकता है इसमें 3 यह बले minus हो रहा है 5 minus हो अब इसमें भी यह चलना चाहिए 12 to 24 तो यह क्या है 2 तो इसमें 2 minus किया तो मेरा क्या आ गया 22 बच्चा एक रोजा कॉलम में जो applicable हो रहा है वो सारी रोजा कॉलम में applicable होना जरूरी है यह निया आपने एक रोजा को चेक करके लास्ट पर अंसर निकाल दिया तो दोनों पर देखना जरूरी है क्लियर नहीं तो कई बर हमारा question गलत हो जाता है next one पर चलते है next फिर हमारा यह देगा अब देखो इसमें क्या कुछ यह तो simple चोटे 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 डिजिट आ गया है पर यह last डिजिट है यह कुछ देखे देखे लग रहे है 49, 64, 169 जिन्होंने square cubes के हैं उनको याद आ रहा होगा यह क्या है squares आ रहे है मेरे पास 7 का 8 का clear 13 का याद आ रहा है कुछ तो अब देखना है यह कैसे होगा चलो discuss करते हैं अब इसमें क्या है मैं ऐसे ले रही हूँ तो कि इसके नीचे सबसे बड़ा number आ रहा है तो हम इसको discuss कर रहे है 1, 4, 2 कितना हो गया 1, 4, 2, 4, 2, 6, 1, 7 हो गया 7 हो गया और यह क्या है 7 की square means जो इनको add करके आया उसकी square कर दी 4, 5, 6, 7, 8 8 इसको plus करके जो आया उसकी square कर दी अब यह बता है मैं को 13 की square है 5 प्लस 3, 5 प्लस 3, 8 13 कैसे बनेगा अगें 5 प्लस होंगे तो यह answer क्या आ गया तो यह 13 बन जाएगा और 13 का square क्या होगा 169 तो मेरा answer क्या आ गया 5 की यहाँ पर 5 आना चाहिए अगर यहाँ पर 5 होता है 5, 4, 5, 10 और 3, 13 13 आ जाता है और यहाँ पर 13 का square है clear बच्चा बहुत important chapter है इसको अच्छे से समझना है clear तो next देखिए सारी shapes मैं discuss करूँगी किस किस type में यह question रहती है तो 7th question क्या कह रहा है 7th में इन्होंने क्या दिया है सब कुछ mix है यह 4, 27 question mark यह 9, 17, 6 clear तो इसमें क्या पहले देखो कुछ कुछ digits हैं वो चोटे हैं और कुछ एक यह कुछ बड़े भी दिख रहे है उसमे clear इनको plus या minus करके हम कुछ idea लगाते है clear discuss करते हैं 4, 9 और 6 अगर 4, 9 और 6 को plus करें तो कितना आएगा clear 9 और 6 मेरे 15 हो जाते है 15 और 4 मेरा कितना हो गया 19 तो यह क्या है मेरे पास 17 वैसे इस रोग को छोटे छोटे डिजर 3 डिजर को add किया तो मेरे पास 19 बन रहा है पर यह क्या है 17 तो मैं सोच सब कि 2 minus होंगे तो next पर भी applicable करते हैं अगर मैं छोटे डिजर उठारी हूं 5, 8, 9 तो यह कितना बन जाता है तो यह कितना हो गया मेरा कितना रहेगा 9 और 8 17, 17 और 5 कितना रहेंगे मेरे 22 तो इसमें भी 2 minus करेंगे तो क्या आएगा 22 बन रहा है यहां पर 22 तो 2 पर applicable हो गया तो तीसरे पर भी applicable करना है और 4 पर का भी वैसे हमने answer निकालना है अब 4 पर क्या है बड़ा तो मेरा 19 है clear तो अब 3 को plus करके 19 में से minus करें कि मारा 2 आए 19 से 2 जादा क्या होगे 21 आए तीनों को add करके मेरा 21 आए अब 9 9 और 4 तो मेरे पास है है 13 होगे clear अब 21 बनाना है मैंने 21 क्या करेंगे 8 एट कर देंगे हम 8 एट कर दें तो क्या बनेगा 21 तो 21 और 9 का difference क्या होगे मेरा 2 आ जाएगा clear बच्चा clear तो ऐसे question आपके पास रहेंगे कि आपको देखे लगया क्या कैसे digit दे रखे हैं ऐसे में वह प्लस जा माइनस ही कुछ रहेंगे अगर कोई digit आपको जाना कुछ multiply में लग रहा है तो भी मेरे बचे टेबल स्क्वार्स और क्यूब आने ज़रूरी है clear वह तो आपके quants के लिए में ज़रूरी है और reasoning के लिए होते हैं किसी भी शेप में question दिये होते हैं उनका आपस में link होगा लैसे यह तो basic question है आपको देखे ही बता चला होगा कि 9 और 27 का link क्या है 9 और 54 का link है 9 के table में आते है clear तो discuss करते हैं 9 के table में 9 रिजा 27 9 6 का 54 तो same इस पर भी applicable करके देखे 14 3 का 14 6 का clear तो इस पर भी 7 6 का है तो यहां क्या आएगा 7 3 का 73 का क्या आगया मेरे पास 21 बचा मैं again बोर्यूं टेबल स्कॉर्स और हमें क्यूब साने जरूरी है बचा एक नई शेप हमारे सामने आई है clear अब इस शेप को हमने कैसे देखना है clear सब में यही रहता है आपस में कोई ना कोई link होना चाह सब्सक्राइब कर देखना है कि इसका लॉजिक क्या होगा 18 के बाद 36 कैसे आया 54 कैसे आया 72 कैसे आया 90 कैसे आया clear तो यह क्या हो रहा है मेरा 18 का टेबल चल रहा है पूरा 18 2 जा 3 जा 4 जा 5 जा clear तो इसको निकालना है इस पर भी आप अपलीकेबल करके देखे 242 का 242 का 48 and so on clear तो अब यहां पर क्या है बीच वाला नंबर ही गायब है तो 62 93 124 155 तो हम सोचेंगे कैसे निकाले है वैसे तो आपको वर्बली इतना आना चाहिए अब 62 62 को मैं 2 से डिवाइट करेंगे तो मेरा क्या आ गया 31 31 को 2 से मल्टिप्लाई किया 62 आ गया 31 को 3 से मल्टिप्लाई क करेंगे 5 से मल्टिप्लाई करेंगे तो मेरा अंसर क्या आ गया 31 क्लियर तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं एक नहीं और शेप आई है मेरे पास find the missing number क्लियर तो 25 17 6 अब 6 के टेबल पे ना तो 25 आता है ना ही 17 आता है अब हम इसमें क्या है कुछ डिफ्रेंस भी देख सकते हैं स्क्वार क्यूब भी देख सकते हैं जब प्लस करके something देख सकते हैं बच्छा ये question थोड़ा हटके है जो पिछे question किया है एक निया pattern है आपको हर question में एक निया ही pattern दिखेगा आप पूरे question को ध्यान से पूरी वीडियो को अच्छे से ध्यान से ज़रूर देखें क्लियर तो 25 और 17 को अगर मैं प्लस करती हूं तो क्या आजाता है मेरे पास 42 क्या आजाता है इनका एड़ करके मेरे को 42 तो यहां क्या है मेरे पास 6 मैं simply बोल सकते हूं उसको 7 से डिवाइड किया है जा इसको बोल सकते हूं 7 से मल्टिप्लाई किया है कि इसका 7 टाइम है clear कुछ भी बो 89 और 16 एड़ किये 89 और 16 को एड़ किया 105 आ गया clear तो 105 को 7 से डिवाइड किया तो मेरा अंसर क्या आ गया 15 अंसर क्या रहे है मेरा 15 clear बच्चा तो यह सारे कोशन एक एक रूल की तरह काम कर रहे है आपने पूरे अच्छे से देखने भी आ और इसको नोट डाउन भी करना है clear अपने नोट्स अच्छे से परपेर करने है कि आपका कोई भी एक्जाम आ जाए बच्चा साल में SHC है जो वो कुछ एक्जाम तो उनके पैटरन है जैसे CGL अगर आप इंस्पेक्टर की तरफ जाना चाते हो MTS clear जो स्टार्टिंग एक्जाम रहता है 10 पास के लिए clear CHSL जिस कोई स्कोप नहीं है आपका अच्छा स्कोप बन सकता है CPO जो पूलिस में जाना चाते है clear तो यह साल में चार पेपर तो सेंटर वाले निकालते ही निकालते हैं SSC पब्लिश करती है clear तो उनमें यह जे चौक्टर है सारे most most important है बचा इसमें तो एक हमारा माक्सा जो important रहता है clear तो 11th portion की तरफ चलते हैं तो इसमें देख एक नई शेफ आपको दिखने को मिल रही है शेफ तो दिखने में मिल रही है तो यह तो ठीक है 12345 कुछ ऐसा ही दिख रहे है जो बीच वाला सरकल है उसमें जो वर्स दिख रहे हैं 36 49 और 144 तो यह तो देखती बता चल रहे हैं स्क्वार बन रहे हैं 6 सेवन का और 12 सेवन का अब बैसे बन कैसे देखे है यह एक प्ला पोस्टन हो गया यह पल्स फैजनी हो गया इंक को सॉल कर रहा है और स्में कैसे कर रहा है अब हमने यह देखना है यह तो देखके वाएछ छलता है 5 समति स्क्राइब आं हाई 6 ? तो 6 क बाट करते हैं हमारा अंसर 100 ठीक है तो हमारा अंसर क्या रहेगा 100 तो निक्स कोईशन की तरफ चलते हैं 12th कोईशन नई शेप आगी बच्चा नई शेप नया पैटरन नया पैटरन लेकर हम कोईशन डिसकस कर रहे हैं अब इसमें क्या दिया हो है 5 3 4 अब अगर इसमें देखो बच्चा इस शेप ने कौन-कौन से पैटरन लग सचते हैं मैं आपको बता रहे हूं क्या रहता है इन सबको अड़ करके जो भी आएगा उसको बीच में लिख देते हैं वोला नंबर ठीक है secondo पैटरन क्या रहता है तीनों का मल्टिपलाई हो जाता है तो इसमें मल्टिपलाई होगा ने अगर मल्टिपलाई होगा 5 310 15 15 फोगा तो नंबर बढ़ा आजाए है म तो मैं जो आपको बोर रही हो तो वो कोई भी पैटर्न इसमें फोलो हो सकता है तो इसमें देने क्या आएगा अब 5 4 3 और 4 तो 5 3 और 15 15 तो मैं तो मैं वोगोगा 15 और 4 19 हो सकता है ये तो मेरा सब्सक्राइब अब इसमें 3 डाइग्रम इसलिए दे रही है कि आप second पर भी apply करके देखो अब इसमें apply कर देखो 64 दा 24, 5 plus किया 29, तो same ऐसा रहेगा 75 दा 35 और 6 add किये, तो मेरा answer क्या आगया 41, clear है बच्चा तो next question पर चलते हैं 13 question है हमारा 13 question पर आगे हैं तो इसमें भी एक दिख, आपना same shape है जो हमने पहले भी discuss कर रखी है तो इसका हमने pattern discuss करना है, इसमें क्या दिख रहा है 12, 8 और 80 अब इसका हमने देखना है क्या इसमें logic लगेगा यह अच्छे वाला question है कुछ question होते हैं, जो कुछ difficult level के होते हैं यह अच्छे वाला question आएगा हमारे पास अब इसमें 12 और 8 को multiply करते हैं नहीं आता, clear तो इसमें अब क्या रखा है 12 की square कितना हो गया, 144 8 की square, 64 clear, अब नीचे क्या है 80 तो इनका difference, difference क्या आगया 0, 8, 80 तो यह क्या आगया है, यहाँ पे 80 clear, तो means इसका square और इसका square दोनों को minus कर रखा है इसमें ऐसा कोई भी pattern आ सकता है square भी आ सकता है, cube भी आ सकता है ऐसे भी हो सकता है, यह minus हो रहा है ऐसा भी हो सकता है, यह plus भी हो clear, तो next same हमने यही applicable करना है, 25 का square 625, 21 का square 441, clear, दोनों को minus किया तो मेरा answer क्या आगया, 184 बचे इसलिए volume square cubes आने जरूरी है, clear, next 14 question पर चलते हैं, यह भी हमारा नई shape आ गई है, और इसको हमने कैसे करना है, clear, अब इसको करने के लिए, जो भी बच्चा इसमें 5-6 word digit यह होते हैं वो सारे essential होते हैं, सबका किसी ना किसी के साथ link जरूर होता है clear, अब इसमें क्या है, 6 और 4 6 और 4 कितना रहा है पहली बात तो देखो find out क्या करना है हमने, center word करना है तो हम center word की तरह ही concern करेंगे clear, 6 और 4 कितना हो गया, 10 10 प्लस 10 प्लस 8 कितना हो गया, मेरा 18 यही आ गया, अब दोनों का difference क्या है, center word आ रहा है मेरा center word आ रहा है, clear अब देखो, मैं next में भी applicable हो रहा है आप इस पे भी applicable करके देखो clear, फिर यह हम answer निकालेंगे 13 प्लस 10 क्या आ गया मेरे कर, पे पस और 9 प्लस 2 clear, दोनों का difference निकाला, मेरे पास answer आ गया है, clear, आपने पहले दोनों पे applicable करना है, बच्चा दोनों पे applicable होगा आपका रूप तभी आपने missing number को find out करना है, clear, तो next और last question की तरफ चल देएं, बच्चा यह 15 question आपके 15 rules की तरह काम करेंगे, इसके इलावा आप number series वले chapter भी ज़रूर देखें, उससे आपको और अच्छे rules पता चलेंगे, बच्चे इनके favorite chapter है, number series analogy और missing number इनके favorite chapter है, अब center के लिए जाते हो, पंजाब state का exam देते हो तो इनके favorite chapter रहते हैं इसमें से ही 5 to 6 question आपके आजाते हैं, 5 to 6 question बहुत माइने रखते हैं, clear तो अब इसमें क्या रेखा है, 5, 6, 3, 8 center word नहीं है, तो हम center word की तरफ ही जाएंगे, अब center word की तरफ जा रहे हैं तो 5, 6, 3, 8 clear इन दोनों का याड़ करके अब difference करेंगे, कामा जाएगा अब क्या है, 5, 6 का 30 3, 8 जा 24 clear दोनों का difference क्या हो गया 30-24 क्या आगया, मेरे पास 6, और same हमने second पर apply करके देखना है फिर हमने answer पर apply करना है clear, 9, 7 का और 6, 8 का 9, 7 का 63, 6, 8 का 48 दोनों का difference क्या आया मेरे पास 15, तो मेरा answer क्या रहेगा, 15 बच्चे ये 15 rule थे, जो हमने discuss की है, ये 15 question 15 rule की तरह काम करेंगे आपको कोई भी question आजाता है, इसे pattern को हमने mind में रखना है, इस सबको notes बनाइए अच्छे से, कि आपको जब भी आपका कोई exam आता है तो आप उसको revision अच्छे से कर पाए clear, जो बच्चे मेरे चैनल पे new हैं, वो चैनल को subscribe जरूर कीजिए, clear ठीक है, कोई भी आपको एक doubt आता है तो हमारा doubt session के लिए telegram group है, आप उसी भी join कर सकते हैं, जो description में उसका link दे रखा है clear, ठीक है जी, आज के लिए इतना ही, next video में मिलते हैं